हेलो प्यारे बच्चों आज की इस वीडियो में देखेंगे एड़ ग्रेट अपियाज पुस्तिका दोजार चौबिस पच्चिस कक्छा आठ विशे विज्ञान आज की वीडियो में देखने वाले अध्याई आठ अध्याई आठ में हैं बल तथा दाप तो चलिए आगे को bakar देखें तो इसके बाद आता है आपका सही वि कल्प चुन कर लिए पहला cost है अपका पहले delta sä इंबम वायू मंड़ी तर्म कर maintenant इसके बाद आता है आप प्रिष्च्च्रमा के दूसरा की चितित्र बना वह हुए आफ द देख लीजें दूसरा का authors इंबर आपका c नमब आ तथा दा, इसके बाद तीसरा है, तीसरे के उत्तर हो गए आपका पेसी बल, इसके बाद आता है आपका प्रिश्ण करमांग चार, तो चार के उत्तर करना है आपको, बी नमबर होगा, छातर बी की ओर, इसके बाद आता है आपका पांचवा, पांचवे के उत्तर करना है आप आपको गुरुतवी करशडबल इसके बाद आते हैं आपके खालिस्थान वाले प्रेस्ण तो पहलें भरना है आपको परिडाम दूसरें भरना है आपको वायू मंडली तीसरें भरना है आपको असंपर्क इसके बाद आता है आपका चौथा तो चौथा भरना है आपको पाती का आकार देना मिट्टी को घड़े का आकार देना इसके बाद है चांथा तो चांथा को उतर करना है आपको दाबोवाय बल है जो किसी प्रेश्ट के प्रेती एकाई छेतर फल पर लगाया जाता है नेक्स्ट आता है आपका पांचवा तो पांचवा के आंसर करना है एक अनुदाहरड है, पेंड से फल का गिरना, इसके बाद आता है आपका प्रिश्ण करमांग 6, 6 का उत्तर करना है आपको संदूग की गती बढ़ाने के लिए, दूसरी लकडी, दूसरी लकडी को भी उसे पूर्वे दिसा में धकेलना चाहिए, इसके बाद नेक्स आता है आ लगुतरी प्रिश्ण करमांग 8 में है, चलिए देखने प्रिश्ण करमांग 8 का उत्तर, कूली ने सिर पर कपड़ा समान का बजन संतुलित करने और सिर पर दाप को कम करने के लिए रखा, इसके बाद आता है आपका प्रिश्ण करमांग 9 मा, ते चित्र है, आप अच्य से देख लीजेगा आपको तर करना है मोटाई के कारड़ धसने वाली छाड़ पतली छाड़ भी अधिक धसेगी क्योंकि उस पर अधिक दाप पड़ेगा इसके बाद दूसरा कोश्चन आता है दसका आंसर करना है आपको वस्तू की गती में परिवर्तन वस्तू की आकरिती में परिवर्तन वस्तू की दिसामे परिवर्तन इसके बाद नेक्सट आता है अपको 11 ग्यारक उत्तर करना है आपको धैनिक जीवन में गूरत्व करसड बल कारिकरता है जैसे वस्तूं का गिरना पानी का बहना चलने पर संतुलन और पेड़ों से फरों का गिरना उड़ते लेकारक हाथ और जिस वजदू पर बल लगा रहा नीबू और बल का प्रभाव होने वाला परिवर्तन प्रश निकलना तो यहां प्लिक दीज़ेगा हाथ भार हुग का खिचाओ हाथ आठा आकरेती में परिवर्तन तो आपको इस तरह बलेना है इसके बाद आता है आपको दे कम दाब पड़ता है और बोज सहना आसान होता है इसके बाद नेक्स्ट कोश्चन आता है आपका दूसरे का आंसर करना है सुई का छेतरफल बहुत कम होता है जिससे अधिक दाब उत्पन होता है उंगली का छेतरफल बड़ा होता है इसलिए उसे फेकना कठीन होता है इसके आप अपने बुख से देख के कर लिजएगा इसके बाद आता है आपका प्रिस्नग्रमांग 15 तो 15 को तर है असंपर्ख बलवय होता है जो बीना किसी प्रतेक्छि संपर्ख प्रतेक्छ संपर्ख जब किसी चार्च की गई वस्तु के पास दूसरी वस्तु आती है तो उन पर एक बल कार करता है चाहे वै आकरसड हो या विकरसड जैसे कंगी को बालों पर रगडने के बाद कागच की टुकड़े उसकी ओर आकरसित होते हैं गुरत्वा करसड बल में लिखना है यह वै बल है जिससे प्रतिवी किसी वस्तु को अपनी ओर खीचती है जैसे कोई वस्तु ऊपर से गिरती है तो वह सीधे जमीन की ओर आती है तो आपको इस तरह 15 कांसर करना है यह थाप का लास्ट कोश्चन यहाँ पर हमारी वीडियो कंप्लीट होती है वीडियो अच्छी लेगी तो प्लीज हमारे चैनल लो लाइक के अ मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में